यूक्रेन और रूस के बीच जो युद्ध चल रहा है उसका असर पूरी दुनिया पर पड़ते हुए नजर आ रहा है, खासकर अर्थव्यवस्था पर। पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी जो है वो इस युद्ध से अफेक्टेड है, उसके असर देखने को मिल रहे हैं। और खासकर जब बात आती है तेल के दामों की, भारत के लिए भी संकट कहीं ना कहीं खड़ा हुआ है। लग रहा है कि बहुत ही जल्द पेट्रोल के जो प्राइसेस है वो और भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं। लेकिन आपको बता दें, रूस पर जो तमाम प्रतिबंध लगे हैं और अमेरिका जैसे देश ने जो वहाँ से ऑयल इंपोर्ट बंद करने का फैसला लिया है, उसके बाद से रूस ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है भारत के लिहाज से एक बहुत ही ख़ास प्रस्ताव रखा है भारत के लिए, और यहाँ पर भारत को इससे फ़ायदा मिल सकता है। आपको बता दें कि रूस जो है दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल का उत्पादक है, crude oil का। और जहां तक भारत की बात है तो अपनी जितनी उनको crude oil चाहिए पिचासी फीसदी जो है वो बाहर से ही उसका आयात करता है। अब ऐसे में रूस का जो ऑफर है ये भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा साबित हो सकता है। बता दें, रूस ने कहा है कि वो तेल और बाकी जो सामान है वो डिस्काउंट रेट पर भारत को मुहैया कराने के लिए तैयार हो गया है। रूस के इस प्रस्ताव पर भारत विचार भी कर रहा है, क्योंकि देखिए यूक्रेन के खिलाफ जंग छेड़ने के बाद दुनिया के ज़्यादातर जो देश हैं वो रूस के खिलाफ उतर गए हैं। भारत जो है वो तटस्थ रहा है, कहीं ना कहीं बीच का रास्ता अपनाया है अपनी कूटनीति का अगर बात करें, और दोनों देशों के बीच शांति वार्ता बहाल करने की वो लगातार अपील करता रहा है। रूस पर तेल और गैस सप्लाई का भी प्रतिबंध जो लगा है, इसे देखते हुए अब रूस ने भारत के सामने तेल सहित बाकी सामान का निर्यात डिस्काउंटेड रेट पर, कम रेट पर करने का प्रस्ताव दे दिया है। बता दें, यूरोप के देश बीस फीसदी से ज्यादा तेल रूस से ही लेते हैं और इसके अलावा ग्लोबल उत्पादन में विश्व का दस फीसदी कॉपर और दस फीसदी एल्यूमिनियम रूस बनाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक रूस संयुक्त रूप से कच्चे और तेल उत्पादों का दुनिया का शीर्ष निर्यातक है, टॉप निर्यातक है, जो प्रतिदिन लगभग सात मिलियन बैरल या वैश्विक आपूर्ति का सात फीसदी शिपिंग करता है। अब समझने की कोशिश करते हैं कि ये युद्ध के माहौल में भारत के लिए क्या संकट है, भारत की अर्थव्यवस्था के लिए क्या संकट है और भारत के लिए क्या ये एक बहुत ही अच्छा ऑफर साबित हो सकता है और हो सकता है तो क्यों। देखिए, भारत कच्चे तेल का एक बड़ा आयातक है, जैसे हमने आपको बताया, और ये अपनी जरूरत का पिचासी फीसदी से ज्यादा कच्चा तेल बाहर से खरीदते हैं। आयात किए जा रहे कच्चे तेल की कीमत भारत को अमेरिकी डॉलर में चुकानी होती है और ऐसे में कच्चे तेल की कीमत बढ़ने और डॉलर के मजबूत होने से घरेलू स्तर पर पेट्रोल डीजल के दाम जो हैं वो प्रभावित होते हैं, यानी ईंधन महंगा होने लगता है। अगर कच्चे तेल की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बढ़ती है तो जाहिर है भारत का आयात बिल बढ़ जाएगा। एक रिपोर्ट में उम्मीद जताई गई है कि भारत का आयात बिल छह सौ अरब डॉलर पार पहुंच सकता है। अब देखिए, अगले वित्तीय वर्ष में भारत का जो आयात है उसमें सबसे ज़्यादा जो परसेंटेज होगी आयात की, तो वो हिस्सा जो होगा वो तेल और फर्टिलाइज़र का ही होगा सबसे ज़्यादा। इस बोझ को कम करने के लिए भारत तेल की सप्लाई के लिए रूस और फर्टिलाइज़र के लिए बेलारूस से बातचीत कर सकता है। सरकार को लगता है कि अगले वित्तीय वर्ष में फर्टिलाइजर सब्सिडी कम से कम दो सौ अरब रुपए से तीन सौ अरब रुपए तक हो सकती है। अभी इसका अनुमान एक खरब रुपए के अराउंड कहा जा रहा है। अब समझते हैं कि इसमें भारत का रुख क्या हो सकता है या फिर भारत सरकार क्या वाकई में इसके बारे में कुछ सोच रही है या नहीं। अब देखिए, रॉयटर्स न्यूज एजेंसी को एक भारत सरकार के सूत्र ने कहा कि रूस ने जो तेल और बाकी सामान सस्ते पर बेचने का प्रस्ताव दिया है वो खुशी खुशी जो है सरकार एक्सेप्ट कर कर सकती है, लेकिन अभी जो है टैंकर, इंश्योरेंस कवर और ऑयल ब्लेंड को लेकर कुछ समस्याएं हैं जिन्हें पहले निपटाया जाएगा। एक बार ये समस्याएं सुलझ जाएं तो सस्ते रेट पर तेल और सामान लिए जाएंगे। और ये बात ध्यान रखना होगा कि दुनिया के कुछ देशों ने यूक्रेन के समर्थन में रूसी तेल और गैस खरीदने से मना कर दिया है। इसमें अमेरिका और कई पश्चिमी देश शामिल हैं और यहाँ पर भारत को कहीं ना कहीं फायदा होते दिखाई दे रहा है। देखिए, दुनिया के कई देशों ने रूस के खिलाफ आयात निर्यात पर प्रतिबंध लगाया है, लेकिन भारत की तरफ से ये कहा जा रहा है कि उन प्रतिबंधों से कोई घाटा नहीं होगा या फिर इन प्रतिबंधों के चलते रूस से तेल मंगाने में कोई अड़चन नहीं आएगी। सरकार की तरफ से रुपया रूबल ट्रांजैक्शन का भी मैकेनिज्म बनाया जा रहा है, क्योंकि रूस से मंगाए जाने वाले सामान का पेमेंट रुपया रूबल विनिमय के हिसाब से ही होगा। रुपया भारत की करेंसी है और रूबल जो है वो रशिया की करेंसी है। हालांकि अभी ये पता नहीं चल पाया है कि कितना तेल आएगा रूस से और उसका क्या रेट तय हो सकता है या क्या रेट तय हुआ है। रूस ने अपने मित्र देशों से देखिए कह दिया है कि उनके साथ कारोबार और निवेश का काम जारी रहेगा। रूस के साथ कई दशकों से भारत की जो रक्षा के संबंध है भारत के साथ, और अभी हाल ही में यू एन में रूस के खिलाफ लाए गए तमाम प्रस्ताव में भारत ने एब्सटेन किया है, वीटो की वोटिंग में भी शामिल नहीं हुआ था भारत, और एब्सटेन करने से रूस को एक तरह से फायदा ही हुआ क्योंकि भारत के हटने से एक वोट कम हो गया जिसकी गिनती नहीं की जाती है। और ऐसे में भारत को इसका फायदा जो है, इन बायलैटरल टाइज का जो फायदा है वो मिलते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और इससे उम्मीद ये है कि जो तेल के दाम होंगे, फ्यूल के जो दाम होंगे, उन पर बहुत ज़्यादा असर इस युद्ध के चलते और तमाम प्रतिबंधों के चलते नहीं होगा।